सेकेंड जनवरी और हम लोग आज डिस्कस करेंगे सेकेंड जनवरी के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एंड आंसर्स। तो इसलिए इस वीडियो को आप अंत तक देखिए। स्वागत है आपका Exam Manthan में। अगर आपने हमारा चैनल तो सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज ही सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पे मिलते हैं आपको डेली Current Affairs, MCQ, साथ ही मिसलेनियस टॉपिक्स के डिस्कशन। तो चलिए शुरू करते हैं आज का डेली MCQ मंथन। हमारा आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, Who has been crowned player of the century at Globe Soccer Awards? Globe Soccer Awards में किसे प्लेयर ऑफ द सेंचुरी का ताज पहनाया गया है? Cristiano Ronaldo, Robert Lewandowski, Lionel Messi, Mohamed Salah. तो सही आंसर है इसका, ये हमारा अवार्ड दिया गया है क्रिस्टियानो रोनाल्डो को, यह हमारा अवार्ड दिया गया है। थोड़ा इस अवार्ड के बारे में देखते हैं। ये जो हमारा अवार्ड है ये हमारा दिया जाता है Globe Soccer Awards हमारा दिया जाता है silver international investment and Tom Tommaso Bandoni के द्वारा ये अवार्ड दिया जाता है। तो ये इसमें जो है कई सारे कैटेगरीज में अवार्ड दिया जाता है, लेकिन हमारे हम लोग कुछ कैटेगरीज को भी देखेंगे जो एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो हमारा जो फर्स्ट अवार्ड है वो हमारा है प्लेयर ऑफ द सेंचुरी, ये हमारा दिया गया है क्रिस्टियानो रोनाल्डो को दिया गया है। Player of the year award किसे दिया गया है? ये हमारा दिया गया है रॉबर्ट लेवांडोस्की को दिया गया है। दोस्तों आपको और ध्यान में दिला दें कि इनको ही हमारा FIFA player of the year award भी दिया गया था। ये हमारा इनको दिया गया था मेन कैटेगरी में, वहीं वुमेन कैटेगरी में दिया गया था लूसी ब्रॉन्ज को ये हमारा FIFA player of the award दिया गया था। तो ये भी दोनों इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आप इसको दिमाग में रखिएगा। कोच ऑफ द सेंचुरी किसे दिया गया है? तो वो दिया गया है जोसेफ गार्डियोला को दिया गया coach of the century. Coach of the year हमारा अवार्ड दिया गया है हैंस डाइटर फ्लिक को दिया गया ये अवार्ड। और जो है आगे देखते हैं, क्लब ऑफ द ईयर हमारा अवार्ड दिया गया है बायर्न म्यूनिख को हमारा अवार्ड दिया गया है। Club of the century award हमारा दिया गया है, ये दिया गया है रियल मैड्रिड को। तो ये हमारे छह जो अवार्ड्स हैं इनको बिल्कुल आप दिमाग में रखिए क्योंकि एग्जाम में आ सकते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Who has been confirmed with eminent engineer award? किसे प्रख्यात इंजीनियर पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो सही आंसर है इसका वीके यादव। वीके यादव को जो है प्रख्यात Eminent Engineers Award अभी दिया गया है। ये पहली बात तो ये कौन है? तो ये हमारे चेयरमैन और सीईओ हैं रेलवे बोर्ड के, तो ये इनको ये अवार्ड दिया गया है। ये अवार्ड हमारा दिया जाता है institution of engineering and technology का ये अवार्ड द्वारा ये अवार्ड दिया जाता है। ये उन लोगों को दिया जाता है जो काफी बढ़िया काम करते हैं हमारे मॉडर्नाइजेशन में और टेक्नोलॉजी में। तो ये अवार्ड हमारा दिया गया था किसे? तो ये दिया गया है विनोद कुमार यादव को, कि इन्होंने, क्योंकि इन्होंने रेलवे में काफी बढ़िया काम किया है और जैसा कि आप लोग देख सकते हैं रेलवे में मॉडर्नाइजेशन तेजी से बढ़ रहा है, तो इसलिए इनको ये अवार्ड दिया गया है। ये अवार्ड दिया जाता है पंद्रह सितंबर को। पंद्रह सितंबर को क्यों दिया जाता है? क्योंकि उसी दिन हमारे भारत रत्न एम विश्वेश्वरैया का बर्थडे मनाया जाता है। उस दिन ये अवार्ड अनाउंस किया जाता है और ये हाल ही में अवार्ड इन्हें दिया गया है। तो इनका नाम क्या है? इनका नाम है विनोद कुमार यादव। ये हमारा अवार्ड किसके द्वारा दिया जाता है? ये दिया जाता है institution of engineering and technology के द्वारा यह अवार्ड दिया जाता है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, Prime Minister Narendra Modi laid the foundation stone virtually of the lighthouse project, a scheme to build affordable housing in how many cities. आपको बताना है कि प्रधानमंत्री मोदी जी ने Lighthouse project का जो अभी हाल ही में इनॉग्रेशन किया है, कितने शहरों में इसका आधारशिला रखा गया है। तो सही आंसर है इसका सी, छह शहरों में इसका आधारशिला रखा गया है। इसकी खास बात क्या है इस प्रोजेक्ट का कि इसमें जो है कई सारे नए मटेरियल और टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल होगा, जिससे कि हमारे नए घर जल्दी बन सकेंगे। प्री फैब्रिकेटेड हमारे मटेरियल का भी इस्तेमाल होगा, जैसे कि आप लोग ब्रिज में देख सकते हैं, बना बनाया सामान आता है उसको लगा दिया जाता है, जल्दी बन जाते हैं। उसी तरीके से यहाँ पे घर बनाए जाएंगे और जिसमें कि नए टेक्नोलॉजी और नए मटेरियल का भी इस्तेमाल होगा। ये हमारा बनाया जा रहा है जीएचटीसी इंडिया के तहत ये बनाया जा रहा है। तो जीएचटीसी का फुल फॉर्म क्या है? ग्लोबल हाउसिंग टेक्नोलॉजी चैलेंज के तहत इसको बनाया जा रहा है। ये जो हमारे कभी करीब करीब छह शहरों में बनाया जाएगा, सिक्स Lighthouse project बनाया जाएगा। इसमें जो है हर एक जगह पे करीब करीब हजार से ज़्यादा घर को बनाया जाएगा और जो कि जल्दी जल्दी बनाया जाएगा। तो उस छह, छह शहरों का नाम है हमारा है एक राजकोट, इंदौर, लखनऊ, रांची, अगरतला और चेन्नई। ये छह शहरों का भी नाम आप ध्यान में रखेंगे क्योंकि कई सारे ऑप्शंस में यूपीएससी में भी, स्टेट पीसीएस में भी या फिर किसी और एग्जाम में पूछ देते हैं। तो ये हमारा काम किसके, कौन सी मिनिस्ट्री कर रही है? तो ये हमारा है ministry of housing and urban affairs के द्वारा ये हमारा काम किया जा रहा है। तो किसके तहत किया जा रहा है? तो ग्लोबल हाउसिंग टेक्नोलॉजी चैलेंज के तहत किया जा रहा है। उस दिन जिस दिन हमारा मोदी जी ने इसको इनॉग्रेट किया था, उस दिन कुछ और चीज़ों को भी इन्होंने इनॉग्रेट किया था। तो एक था हमारा सर्टिफिकेशन कोर्स जो, जो था हमारा इनोवेटिव कंस्ट्रक्शन टेक्नोलॉजी के लिए था, उसका नाम था नवारिथित। ये हमारा था एक सर्टिफिकेशन कोर्स। इसके साथ ही उन्होंने कई सारे अवार्ड्स भी दिए थे प्रधानमंत्री अर्बन, प्रधानमंत्री आवास योजना अर्बन के तहत। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, who has become the India's sixty seventh grand master? Bharat के सड़सठवें Grandmaster कौन बने हैं? तो सही आंसर है इसका लियोन मेडोनका जो है, ये हमारे भारत के सड़सठवें Grandmaster बने हैं। ये हमारे गोवा के रहने वाले छोटे से चौदह साल के बच्चे हैं जिन्होंने Grandmaster खिताब को भी जीता है। ये हमारा कंडक्ट हुआ था इटली में, इनको जीत करके ये इंडिया के सेकंड Grandmaster बन गए। तो पहले कौन थे? पहले थे हमारे जी आकाश, ये हमारे फर्स्ट थे, और सेकंड हमारे हो गए हैं ये लियोन मेंडोनका, ये हमारे सेकंड है, फर्स्ट नहीं है। आपको इस बात का ध्यान रखना है। Grandmaster होता क्या है? Grandmaster जो है एक तरह से टाइटल प्रोवाइड किया जाता है जो ये अवार्ड जीतता है। जैसे कि चेस में दो तरीके से अवार्ड दिया जाता है, एक हमारा होता है वर्ल्ड चैंपियनशिप, दूसरा हमारा होता है Grandmaster. तो उन्होंने जो है ये लियोन मेंडोनका ने Grandmaster का खिताब जीता है, जो कि हाईएस्ट टाइटल है किसी भी चेस प्लेयर के लिए। वर्ल्ड चैंपियन और Grandmaster दोनों ही हाईएस्ट टाइटल है ये चेस चैंपियन, चेस जो चेस से रिलेटेड।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश ने कृत्रिम कृत्रिम सूर्य KSTAR के 20 सेकंड के लिए 100 मिलियन डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुंचकर नया रिकॉर्ड बनाया? China, South Korea, USA, Japan. तो सही आंसर है इसका, ये हमारा जो है ये KSTAR जो है ये पहली बात तो साउथ कोरिया का Artificial Sun है। यहाँ पे टेस्टिंग में जो कर रहे थे तो करीब 100 मिलियन डिग्री सेंटीग्रेड का टेम्परेचर जो अचीव कर लिया गया है। यह जो टेम्परेचर अचीव किया गया था मात्र 20 सेकंड के लिए अचीव किया गया था, लेकिन इस, इस इतने ज़्यादा टेम्परेचर को अचीव करना ही अपने आप में बहुत बड़ी बात है, क्योंकि हमारे सन का जो टेम्परेचर है वो 15 मिलियन डिग्री सेंटीग्रेड है, जबकि यहाँ पे अचीव किया गया कितना, 100 मिलियन डिग्री सेंटीग्रेड। तो इसका जो टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल हम लोग जो है बाद में इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि हम लोग हाल अभी जो यूज़ करते हैं न्यूक्लियर फ्यूजन का इस्तेमाल करते हैं, बाद में हम लोग फ्यूजन का इस्तेमाल करके ज़्यादा एनर्जी जनरेट करने के लिए कोशिश किया जा रहा है। तो आपको ध्यान में रखना है KSTAR जो है ये कहाँ का Artificial Sun है, KSTAR हमारा साउथ कोरिया का है। तो उसी तरीके से एक हमारा प्रोजेक्ट चल रहा है Artificial Sun का चाइना में, उसका नाम है एच एल टू एम। इसको चाइना ने हाल ही में चालू किया था, इसको आप दिमाग में रखेंगे। H L two M tokamak जो है रिएक्टर कहाँ का है, ये हमारा है चाइना का है। और KSTAR कहाँ का है, तो KSTAR हमारा है साउथ कोरिया का। तो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, who among the following is popularly known as the Naushera ka Sher? तो सही आंसर है इसका ब्रिगेडियर मोहम्मद उस्मान। ब्रिगेडियर मोहम्मद उस्मान को नौसेरा के शेर के नाम से जाना जाता है। तो अब ये न्यूज़ में क्यों है? न्यूज़ में भी इसलिए आया क्योंकि इनकी जो ग्रेव है वो हमारी जामिया मिलिया इस्लामिया कैंपस के अंदर मौजूद है और उसका रखरखाव नहीं हो रहा था, इसलिए न्यूज़ में आया था। तो हमारी इंडियन आर्मी ने उसको जो है दोबारा से रिनोवेट करके रिस्टोर कर दिया गया है, इसलिए ये न्यूज़ में है। तो ये ये जो हमारे मोहम्मद उस्मान है इनको ये टाइटल क्यों दिया गया? क्योंकि हमारे उन्नीस सौ सैंतालीस अड़तालीस की लड़ाई में पाकिस्तान के साथ जो लड़ाई हुई थी उसमें शहादत इनको मिली थी। ये हमारे हाईएस्ट पोस्ट से मरने वाले, ये शहीद होने वाले ये हमारे ब्रिगेडियर थे। तो इनको जो बाद में महावीर चक्र भी दिया गया था और वहाँ पर लड़ाई करते हुए इन्होंने करीब 2000 पाकिस्तानी सैनिकों को मारा था। ये नौसेरा जो हमारा पड़ता है ये राजौरी डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, recently the term A sixty eight अभी न्यूज में बना हुआ है, तो ये है क्या चीज? आइसबर्ग, एस्ट्रॉयड, एक्सोप्लैनेट या नन ऑफ the above? सही आंसर है ये हमारा, ये हमारा एक्सोप्लैनेट है। अगर आप पेपर पढ़ रहे हो तो इसके बारे में बिल्कुल पता होगा, क्योंकि हमारा जो अभी फिलहाल का जो सबसे बिगेस्ट आइसबर्ग है इसका है A68 नाम है। जिसका जो आप साइज देखेंगे तो ये हमारे ग्रेटर लंदन से करीब चार गुना बड़ा है और हमारे डेलावेयर से भी जो है कि उसके बराबरी है। तो इसका जो एरिया है two two three nine square miles इसका एरिया है। तो अभी न्यूज़ में क्यों है? न्यूज़ में भी इसलिए है क्योंकि हमारे अंटार्कटिका से अलग होकर के बाकी मेन समुद्र में ये बढ़ रहा है, तो इसलिए खतरनाक बात है क्योंकि हमारे शिपिंग वेसल्स हैं उनसे ये उनके लिए खतरा पैदा हो सकता है, इसलिए ये न्यूज़ में था। इसका जो टोटल एरिया है करीब जो अंठावन सौ किलोमीटर इसका एरिया है।
ये हमारा जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, यह मूव कर रहा है साउथ अटलांटिक अटलांटिक सी में मूव कर रहा है। किसकी तरफ बढ़ रहा है? तो हमारा बढ़ रहा है, ये बढ़ रहा है साउथ जॉर्जिया, जो कि हमारा ब्रिटिश ओवरसीज टेरिटरी है, तो इसलिए ये न्यूज़ में बना हुआ है। और इसमें एक और खास बात है कि हमारे जो आइसबर्ग्स का जो नेमिंग होता है वो हमारा किया जाता है यूएस नेशनल आइस सेंटर के द्वारा, जो हमारा आइसबर्ग्स का नेमिंग किया जाता है। तो इस बात का भी आप बिल्कुल ध्यान में रखेंगे कि आइसबर्ग्स का नेमिंग कैसे होता है। तो हमारा नेमिंग होता है यूएस नेशनल आइस सेंटर के द्वारा आइसबर्ग्स का नेमिंग होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which state will host India's first lithium refinery? तो सही आंसर है इसका सी, गुजरात। गुजरात स्टेट जो है हमारी इंडिया की फर्स्ट लिथियम फैक्ट्री को, रिफाइनरी को होस्ट करने वाली है। एक कंपनी है, इसका नाम है मणिकरण पावर लिमिटेड। ये जो है वहाँ गुजरात में करीब हजार करोड़ का इन्वेस्टमेंट करके ये हमारी लिथियम की फैक्ट्री लगाने वाली है गुजरात में। इस कंपनी ने ही अभी हाल में ही हमारे ऑस्ट्रेलिया में जो कई सारे लिथियम ओर्स का माइंस को बिड को जीता था, तो वहां से ये लिथियम ओर को ला करके यहाँ पे रिफाइन करेगी। तो गुजरात में कुछ कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है जो हमने अभी हाल फिलहाल में देखा था। एक था हमारा सूल पनेश्वर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, जो भी हमारा गुजरात में लोकेटेड है। दूसरा है हमारा वहाँ पे Gir national park. Gir national park भी हमारा कहाँ पे लोकेटेड है? तो वो, वो भी हमारा गुजरात में है। गुजरात में हमारा क्या है, इंडिया का फर्स्ट सी प्लेन सर्विस भी हमारा जो है गुजरात में ही चालू हो रहा है। ये तीन जो पॉइंट है आपको दिमाग में रखना है क्योंकि एग्जाम में पूछ सकते हैं। तो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कौन थे Louis Isadore Kahn? ये कौन है? तो सही आंसर है इसका, ये हमारे अमेरिकन आर्किटेक्ट हैं। तो सवाल यह है कि अभी न्यूज में क्यों है? न्यूज में अभी इसलिए आया क्योंकि अभी इन्होंने जो है I am Ahmedabad में के अंदर जो कई सारे डॉर्मेट्री को डिजाइन किया था, उसको I am Ahmedabad के जो बोर्ड था उन्होंने बोला कि उसको तोड़ करके नया बनाया जाएगा, क्योंकि वहां पे ऑलरेडी बहुत पुराना हो चुका है, उसको डिमोलिश करके नया बनाया जाएगा और नया टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके बनाया जाएगा। तो लेकिन उसके लिए प्रोटेस्ट हो रहा था, तो इसलिए आपको दिमाग में रखना है कि हमारे Louis Isadore Kahn कौन है, तो ये हमारे आर्किटेक्ट हैं। इन्होंने I am Ahmedabad में कुछ एरियाज में वहां पे स्ट्रक्चर को डिजाइन किया था, जिसमें मेजरली हमारा था डॉर्मेट्री। तो आगे बढ़ते हैं। आज का लास्ट क्वेश्चन है, which country celebrates new year last? नया साल किस देश में अंतिम मनाया जाता है? तो सही आंसर है हॉलैंड एंड बेकर आइलैंड में जो है वर्ल्ड का ला, लास्ट न्यू ईयर सेलिब्रेट करते हैं। और फर्स्ट कहाँ सेलिब्रेट करते हैं? तो टोंगा, समोआ और किरिबती, किरिबती आइलैंड में हमारा फर्स्ट न्यू ईयर सेलिब्रेट करते हैं। तो ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है क्योंकि आप ये देख सकते हैं हमारा ये इंटरनेशनल डेट लाइन है। इस डेट लाइन के अगर आप लेफ्ट में होंगे तो हमारा आप न्यू ईयर पहले सेलिब्रेट करेंगे। तो यहाँ के जैसे आप गुजरेंगे तो एक डेट चेंज होता है। तो यहाँ पे जैसे कि हम देख सकते हैं टोंगा है, समोआ है, ये हमारे यहाँ पे न्यू ईयर पहले मनाया गया। और वही जो हॉलैंड है यहाँ पे 24 घंटे घूम के बाद जब आएंगे तब तब न्यू ईयर सेलिब्रेट करते हैं। तो यहाँ पे सबसे लास्ट में न्यू ईयर मनाया गया। तो ये जो पॉइंट है काफ़ी इंटरेस्टिंग है, gk पर्पज से भी, एग्जाम पर्पज से भी। तो इस बात का भी बिल्कुल ध्यान में रखिएगा।
तो दोस्तों इसी साथ हमारा आज MCQ का सेशन आज समाप्त होता है। आशा करते हैं आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो बिल्कुल लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो चलिए फिर कल मिलते हैं डेली MCQ के साथ। आज के लिए फिर इतना ही, धन्यवाद।